नमस्कार मैं रेलू चोहान और आप देख रहे हैं हूंका 24-7 पांच आजमें हुई विद्धान सब चुनाव के नतीजों से जुड़ी बड़ी खवरे मद्या परदिश में 17 दिसंबर को सेम पत की सपत लेंगे कमलनाथ बिजे पे कहें पलटना देबाल जी इसलिए कॉंग्रेस ने जोती रादित्य सिंद्या को नहीं बनाये MP का सेम मद्या परदिश का मुख्य मंद्री चुने जाने पर बोले कमलनाथ यह पत मेरे लिए एक मील के पत्थर की तरह है मद्या परदिश को मिले कमलनाथ, राजिस्थान में फसा पेच, फिर राहू दे मिलने जा रहे है सचिन पाइलर कमलनाथ को इंद्रा गांधी मान दी थी अपना तीसरा बेटा, संजे गांधी के लिए गय थे जेल दीकविजे सिंग ने कमलनाथ को दीबधाई कहा हर बचन पूरा करे कॉंग्रिस ने देश को दिया सबसे अमीर सीयम, कमल की आगे नहीं टिकता कोई दिली में 36 गड़ की सीयम दावेदारों से आज मिलेंगे राहूल गांधी 36 गड़ में हर 30 से एमले पर अपरादिक केस 3-4 करोर पती प्याय मोदी की जाती बताके सीयम पत पर सचीन ने पेश की तावेदारी इतिहास एक बाब फीर दोहराये गया और सिंधे से एम बनने से चुक गए विजोरों में पहली बार इसाई दिती रिवाजों के साथ फोगा सपत ग्रहन चुनावी नतीजों के बाद संसत भवर में आमने सामने हुए पेम मोदी राहूल कांधी खबरों का सिलसला यूही जारी रहेगा आप बने रियोंका 24-7 के साथ धन्यवाद